Bonjour à tous, je m'appelle Saurabh Kumar and welcome to my YouTube channel. आज हम French में बात करने वाले हैं Le Plus-que-Parfait। Le Plus-que-Parfait, Le Plus-que-Parfait के बारे में हम French में पूरी डीपली तरीके से हम जानेंगे। When it is used, इसको हम यूज कब करते हैं? Used for a past action that happened before another past action. अगर हम बोल सकते हैं तो इस तरह से हम नॉर्मली बोल सकते हैं। वो कैसे बोलेंगे? जैसे कि फॉर एग्जांपल बोल सकते हैं this winter, this winter I visited France. एक और तरीके से हम बोल सकते हैं last, last winter I had visited Italy. तो ये दो कंट्री आ रहा, लेकिन हम सेम चीज को रिपीट कर रहे हैं। Used for a past action that happened before another action, another past action, यानी कि जो दूसरे एक्शन है वो हम फिर से कर रहे हैं। This winter and last winter, ये दोनों कॉमन है, तो यहाँ पे हम I visited and I have visited. तो इसी चीज को हम Le Plus-que-Parfait में आज हम देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आज मेरे चैनल पे जो भी नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मेरे वीडियो अच्छे लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। तो let's start Plus-que-Parfait in French tense. Plus-que-Parfait में हम इम्पार्फे और पासे कंपोजे इन दोनों को देखते हैं, क्योंकि पासे कंपोजे और इम्पार्फे इन दोनों का बिना Plus-que-Parfait कुछ नहीं है। तो पासे कंपोजे और इम्पार्फे का जो भी वीडियो अगर नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया है, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं और यहां आई बटन में भी मैंने दे दिया है। तो चलिए हम बात कर रहे थे Le Plus-que-Parfait। Le Plus-que-Parfait être और avoir, same rule as passé composé। जो पासे कंपोजे का रूल होता है वो हम सेम हम Plus-que-Parfait में भी हम यूज करते हैं एत्र और अवार को लेकर। Always use avoir and être as a auxiliary verb. Plus-que-Parfait में भी हम एत्र और अवार को ऑक्सिलियरी वर्ब के रूप में हम देखते हैं। यहाँ पे जो Plus-que-Parfait का जो कंजुगेशन होता है वो सब्जेक्ट के बाद हम इम्पार्फे लेते हैं, उसके बाद हम पासे कंपोजे लेते हैं। तो चलिए हम देखते हैं Plus-que-Parfait in French tense.
Plus-que-parfait, how to conjugate, इसको हम फ्रेंच में कंजुगेट कैसे करते हैं Le Plus-que-Parfait में। तो एक रूल है, सबसे पहले we use the imperfect forms. Imperfect forms which means imparfait, जो इम्पार्फे है उसको हम यूज करते हैं अवार एंड एत्रे, अवार के साथ और एत्रे के साथ as auxiliary verbs, and follow करेंगे हम पास्ट पार्टिसिपल यानी पार्टिसिप पासे। ये क्या होता है? पासे कंपोजे। जो पासे कंपोजे का जो पास्ट पार्टिसिपे होता है, जो उसका फॉर्म होता है, हम English में बोलते हैं ना V one, V two, V three, तो we to और we three वही चीज जो फ्रेंच में होता है, जैसे कि आले, पार्ले, फिनी, दी, ये सब पास्ट पार्टिसिपल है। तो वही चीज हम फॉलो करेंगे ऑफ the main verb. जो मेन वर्ब रहेगा उसका हम पास्ट पार्टिसिपल यूज करेंगे। तो उसका जो कंजुगेशन हम अभी देखेंगे तो उससे हमें समझ में आ जाएगा। Le Plus-que-Parfait को कंजुगेट करने के लिए हमें सबसे पहले इम्पार्फे और पासे कंपोजे, ये दोनों को हमें जानना बहुत ही जरूरी है। तो जो अगर पासे कंपोजे और इम्पार्फे के बारे में जो नहीं जानते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर वीडियो को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। उसका लिंक मैंने आई बटन में भी दे दिया है पासे कंपोजे और इम्पार्फे का, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। पासे कंपोजे और इम्पार्फे बहुत ही जरूरी है फॉर Le Plus-que-Parfait के लिए। तो यहाँ पे मैंने वर्ब लिया है पार्ले और एक वर्ब लिया है आले। पासे कंपोजे में हम दो ऑक्सिलरी वर्ब को देखते थे, अवार और एत्रे। कुछ वर्ब्स अवार के साथ आता है और कुछ वर्ब्स एत्रे के साथ आता है। तो वही चीज हम यहाँ पे भी फॉलो करेंगे, और वो हम कैसे फॉलो करेंगे, इम्पार्फे के थ्रू। जैसे कि एत्र है, एत्र के अंदर आले आता है पासे कंपोजे में। पासे कंपोजे में हम आले को हमेशा एत्र के साथ फॉलो करते हैं। तो एत्र का जो कंजुगेशन मैंने यहाँ पे किया इम्पार्फे में किया, इम्पार्फे में एत्र का मैंने कंजुगेशन किया, और यहाँ पे पार्ले, पार्ले को मैंने कंजुगेशन किया अवार के साथ। तो Le Plus-que-Parfait का कंजुगेशन बनाने के लिए हमें subject plus imparfait plus passé composé, ये चीज को हमें ध्यान देना रहता है। तो यहाँ पे चलिए हम पार्ले को मैंने कंजुगेट किया है Le Plus-que-Parfait में, जावे पार्ले, tu avais parlé, il elle on avait parlé, nous avions parlé, vous aviez parlé, ils, elles avaient parlé। इसकी जो English होता है वो आपके डिस्प्ले पे शो कर रहा है, तो वो पार्ले का English है, यानी Le Plus-que-Parfait का जो भी English translation होता है वो मैंने आपके डिस्प्ले पे शो रहा होगा, तो आप वहां से समझ सकते हैं कि इसका English मीनिंग क्या होता है। अब यहाँ पे चलते हैं aller, which means to go. Être passé composé, हमें être में aller को देखना रहता है, तो इसके साथ हम पासे कंपोजे कैसे बनाते हैं, je suis allé, इस तरह से बनाते हैं। तो être का ऑक्सिलरी वर्ब लेते हैं, तो यहाँ पे भी मैंने être को इम्पार्फे में कंजुगेट किया, उसके बाद मैंने पास्ट पार्टिसिपेट यानी पासे कंपोजे aller को मैंने यूज किया है। और इसमें हमें एक चीज और देखना पड़ता है जो हमें avoir के साथ नहीं देखना पड़ता है, वो क्या, जो हम पासे कंपोजे में देखते थे être के साथ जो भी वर्ब्स आता था उसके साथ हम मास्कुला और फेमिना देखते थे, तो सेम चीज हम यहाँ पे भी यूज करेंगे। तो हम सब में ऐड कर देंगे E E E E E and E, और जो प्लूरल है वो एस एस एस। जहां पे प्लूरल रहेगा वहां पे एस और फेमिना प्लूरल रहेगा तो ई एस। तो इसको भी एक बार हम पढ़ते हैं, j'étais allé, tu étais allé, il, elle, on était allé, nous étions allés, vous étiez allés, ils, elles étaient allés। तो ये aller का Le Plus-que-Parfait conjugation है। इसका जो English मीनिंग होता है वो आपके डिस्प्ले पे शो रहा होगा, मैं वहां पे लिख दिया हूं, तो आप वहां से भी समझ सकते हैं। आज का जो टॉपिक था वो था Le Plus-que-Parfait. तो Le Plus-que-Parfait में मैंने कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है, तो चलिए हम उन एग्जाम्पल्स को देखते हैं, उससे हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस तरह का sentences Le Plus-que-Parfait में आता है। तो मैंने यहाँ पे लिखा l'année dernière j'avais visité France, quand je suis arrivé au cinéma la file avait déjà commencé, il était allé au marché and elle était allée au marché। तो इसको हम समझते हैं, उससे हमें समझ में आ जाएगा कि ये sentences हमें क्या बताता है। तो l'année dernière which means last year, क्या होता है l'année dernière which means last year, I j'avais visité France, which means I had visited France. I had visited France. यहाँ पे ये जो है प्लस का पार्फे है। को je suis arrivé au cinéma, मतलब कि जैसे ही मैं सिनेमा पहुंचा, ये भी पास्ट को इंडिकेट कर रहा है, जैसे मैं सिनेमा पहुंचा, la film आ la film avait déjà commencé, मतलब कि जैसे ही मैं थिएटर पहुंचा फिल्म है वो स्टार्ट हो चुकी थी। तो इस तरह का भी सेंटेंसेस जो आता है वो प्लस का पार्फे में हम देखते हैं। तो क्या होगा, when I arrived, arrived to the cinema, cinema, la film, the movie, the movie had already started. मतलब कि जैसे ही मैं थिएटर पहुंचा मूवी जो है स्टार्ट हो चुकी थी। जैसे ही मैं रेलवे स्टेशन पहुंचा, स्टेशन सॉरी रेल खुल चुकी थी। तो इस तरह का जो सेंटेंसेस है वो प्लस का पार्फे में आता है। Il était allé au marché, which means he had gone to the market, to the market. अब यहाँ पे है elle était allée au marché, elle était allée au marché, which means she had gone to the market. अब यहाँ पे इल है जो ही है और एल है वो शी है, तो यहाँ पे हम क्या ऐड करेंगे, एल है यानी फेमिना है, तो यहाँ पे हम ई ऐड करेंगे। अगर ये प्लूरल रहता तो हम एस ऐड करते हैं, अगर ये फेमिना प्लूरल रहता तो हम ई एस ऐड करते हैं। तो ये था आज का प्लस का पार्फे का कुछ एग्जाम्पल्स। इससे हमें समझ में आ गया कि हम प्लस का पार्फे हम देखते कैसे हैं फ्रेंच टेंस में। तो चलिए आज हम इस टॉपिक को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आप लोग अपना ख्याल रखें, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए लेसन के साथ। बाय, ओवा, मर्सी दवार, रेगार्दे।